So guys, थोड़े ही टाइम पहले हमने 20,000 रुपए में ये PC बिल्ड किया था जिसमें हमने यूज किया था Ryzen 3 30 200 G उस वीडियो में हमने PC को बनाया था और उसे थोड़ा वखा टेस्ट किया था बट मैंने कहा था कि editing का detail में test मैं दूसरे वीडियो में करूँगा तो आज है वो दिन और आज हम इस PC का editing test करने वाले है तो अगर आपने वो previous वीडियो नहीं देखा तो आपको PC के specs बताता हूँ इसमें हमने यूज किया है Ryzen 3 30 200 G प्रोसेसर 8 GB का Corsair Vengeance 3000 MHz राम Motherboard हमने इसमें यूज किया है MSI का B450M Storage के ला हमने यहाँ पे 250 GB की SSD यूज किया है 400 Watt का and D-Sport का power supply यूज किया है और N-Tech का ये वाला cabinet हमने इसमें यूज किया है तो चले करते हैं इसका editing test तो यहाँ पे हम next video record कर रहे है हमारे Tech Battle का यहाँ पे आप देख सकते जो setup है तो यह वीडियो में 4K में शूट कर रहा हूँ आप देख सकते अधर पे यह वीडियो में 4K में रिकॉर्ड करने वाला हूँ और यहाँ पे इसका screen recording भी होगा तो हम जो वीडियो रिकॉर्ड करेंगे उसी को edit कर के try करेंगे So finally हमने यह वीडियो edit कर लिए जो कि अभी हमने shoot किया So यह आप दिखा सकता हूँ मैं आपको यह मैंने proxy बगएरा बनाके इसे edit किया है तो मैं आपको एक एक करके चीजे बताता हूँ तो मैं पहले proxy off करके बताता हूँ कि इसका playback आपको कैसा दिखने को मिलने आगा है आप देख सकते हो अगर मैं proxy off कर दूँ तो आपको 4K file एकदम जादा laggy देखने को मिलेगा So इसके लिए मैं आपको recommend करूँगा कि आप proxy बना ले तो proxy अगर आप एक editor हो तो आपको पता ही होगा यहां पर resolution पुछे का 720p पर बना देता है फिर यह आपके file का proxy बनाता है So यह PC में थोड़ा ज्यादा time लेने वाला है So guys यहां पर मैंने जैसे कि यह blur effect दिया है दो layer है एक यह है तो यहां पर तो भी अच्छा perform कर ले रहा है अगर प्लेबैक भी करो तो यह भी lag कर रहा है क्योंकि proxy बंद है अगर मैं proxy on करता हूँ नहीं So guys आपने एक बार proxy बना लीना तो आपका जो playback है एकदम सुधर जाएगा मतला आप देख सकते हो proxy के बाद एकदम smooth playback होने वाला है कोई भी PC in fact मेरा 3600 वाला जो processor है वह इससे काफी powerful है तो भी उसमें proxy मुझे बनाना ही पड़ता है 4K अगर file edit करना है तो आप देख सकते हो proxy के बाद playback काफी smooth हो जाता है तो यहाँ पे मैंने कुछ layers यूज किया है जैसे की for example यह यहाँ पे देखिए मैंने blur layer यूज किया है और पीछे एक screen record है और यहाँ मैं बोल रहा हूँ तो भी इसमें आपको smooth playback देखने को मिल जा रहा है तो आप इस प्रकार से basic editing अराम से कर सते हो 3200G में तो कैसे अगर आपको बहुत सारे software's एक साथ यूज करना है ना जैसे की Premiere Pro हो गया Photoshop हो गया After Effects हो गया चार software एक साथ यूज करोगे ना तो आपको problem देखने को मिलेगी कि RAM इसमें 8GB है और 3200G एक APU है तो उसमें VRAM रहता है वो भी main RAM से लिया जाता है तो इस चीज के वज़े से यह 4-5 software एक साथ नहीं कुल सकता बढ़ हाँ एक या 2 software आराम से चला सकते हो आपको कोई दिक्कत नहीं अगर आपको multiple software यूज करने तो मैं सज़ेश करूँगा आप एक stick और ले ले RAM की यहां मैंने already 16GB यूज करता था बट मैंने इस video के लिए 8GB तो आप 16GB अगर राम कर लोगे तो आपको बहुत benefit मिलेगा तो यह तो 4K था 1080p भी आप इससे बैटर ही edit कर पाऊगे क्योंकि 4K फाइल ही इतना अच्छे से handle कर ले रहा है प्रॉक्सी का use करके तो 1080p भी अच्छे से हो जाएगा में चीज देखने है कि इसको render time और proxy create करने में कितना time लगता है सबसे पहले आपको 10 minute की footage है इसका proxy बनाके दिखाता हूं कि 10 minute for k footage में कितना time लगता है इसका प्रॉक्सी बनाने में इस file का जो 10 minute 4K उसका प्रॉक्सी बनाने जा रहा है तो मैं आपको यह पर दिखाता हूं हो बास्य इहं ना ने का little time लेता है मैंने एक्सपेक्ट भी किया था कि यह 20-30 मिनिट तक लेगा तो यहां तक तो सब सभी चल रहा था फिर मैंने डाला कलर ग्रीडिंग वाला लेयर मतलब मैंने कलर ग्रीडिंग करना था वहां पर असली दिक्कत शुरू होती है देखिए मैंने लियर ओन किया इसे तो मैं आपको एक्जांपल के साथ समझाता हूं अभी समझे कि यह मुझे यह मेरे फेस का जो स्किन टोन है उसे ग्रीन करना है एक्जांपल दे रहा हूं बस आपको तो मैं इसे एकदम ग्रीन कर द प्रिफ्टीफाइब तो आपने देखा कि यह फिफ्टी सेवन सेकेंड मतलब एक मिनिट बाद वह एक मिनिट पहले तो यह सबसे बढ़ा प्राबलम लगा मुझे इसका यह मैंने आपको हल्क बना दिया यहां पर तो यह मुझे सबसे बड़ा प्राब्लम लगा करेंगे यहां पर मैंने आप देख सकते हो 16GB RAM डाल दिया है ठीक है पहले 8GB था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि यह रैम के विले से हो रहा है तो लेट सी कि आप वह सेम इफेक्ट डालने पर कितना डाइम लगता है तो आप सिमिलर 16GB RAM के सा जाद भी ट्राइब करते हैं यह हमने ग्रीन कर दिया वन टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन टेन अराउंड 9-10 सेकेंड में यह एफेक्ट अप्लाय हो जाता है तो यह बहुत यह अच्छी बात है कि पिछली बार हमें जो एक मिनिट लग रहा था तो अगर आ कि 8GB में काम नहीं होने वाले और अगर और भी आपको फास्ट करना तो एक और टेक्निक बता देता हूं मैं जैसे मैं इसे रिवर्स कर देता हूं यहां पे ना यह फूल पैना यह वन बाइट पर करके सेम एफेक्ट वन टू दो तीन सेकंड में हो गया तो आप इसे वन बाइट यूज करके और भी फास्ट कर सकते हो दो तीन सेकंड में हो जाएगा तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आप 16GB RAM ले 8GB इसके लिए थोड़ा कम पड़ेगा तो यह अगर मैं इसके रेंडर स्पीड की बात करूंगा तो यह अराउंड 4 आवर तक ले रहा था यह वीडियो को रेंडर करने के लिए यह वीडियो है अराउंड 7 मिनिट की और यह 4K रेंडर फिर जब मैंने इसमें 8GB RAM एक्टाला मतलब टोटल 16GB RAM जब हुआ तो वो रेंडर तैम काफी कम हो गया था वो देड़ दो घंटे के आसपस बता रहा था यहां पर बहुत जरूरी हो जाती है अगर आप 4K heavy file एडिट करने वाले हो या फिर जादे effects यूज़ करने वाले हो तो आपको यह RAM 16GB minimum होना ही चाहिए उसके बिना आपको बहुत जादा problem होने वाली है सब बात करते है final conclusion की कि क्या आपको यह setup आपके लिए लेना चाहिए कि नहीं for editing यहां पर कुछ condition है अगर आपका budget काफी कम है तो आपके पास कोई option नहीं है दूसरी बात अगर आपको 1080p level के editing करनी है तो यह अराम से करा देगा आप इसे ले सकते हो यह PC बना सकते हो 20K budget के लिए बहुत ही सही PC है बट 4K के लिए मैं उतना recommend नहीं करूँगा 4K वाले मतलब जुगार वगरा कर सकते है editing बट आप 4K daily basis पर एडिट करना चाहते है तो आपकी productivity को काफी effect करेगा आपको काफी जादा render time देखने को मिलेगा आपको proxy वगरा में भी time लगेगा और effect डालने में भी आपको time लगने वाला है तो 41080P, yes, for 4K अगर budget नहीं है तो मतलब आपके option नहीं है बट आप अगर budget बढ़ा सकते हो तो आप better configuration लें at least आप consider कर सकते है around 40-50,000 वाला budget PC तो अगर आपको देखना है कि इस PC का gaming experience कैसा है तो मैंने already वो वीडियो बनाया है आप उसे ज़रूर चेक कर लेना इसी recommendation के लिए हमारी PC Build Series चेक कर सकते हो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स वीडियो बैए